नमस्कार, मैं manish kumar आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं फंक्शंस के बारे में। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, ना सिर्फ कि हमें सीखने के लिए बल्कि ऑल्सो अगर हम काम करते हैं रियल टाइम में तो हर जगह पे फंक्शंस ही बनी होती है। और इसके बारे में और आगे बहुत सारी चीज़ें बात करनी है, तो चलिए लेट ना करते हुए हम सीधा चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पे और वहीं पे सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। ऑलराइट, तो हम आ गए हैं लैपटॉप के स्क्रीन पे और आज का जो हमारा एजेंडा होने वाला है, सबसे पहले कि ये फंक्शनल प्रोग्रामिंग क्या होती है, मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग क्या होती है, कई बार इंटरव्यू में पूछ लेते हैं। फिर हमें फंक्शन की ज़रूरत क्यों होती है, फंक्शन काम कैसे करती है, और एक प्रोग्रामिंग क्वेश्चन आज हम आपको करने के लिए देंगे, उसको आपको करके आना है। और इससे पहले एक चीज़ और कि मैंने जब पिछले क्लास में एक क्वेश्चन दिया था तो किसी ने सॉल्यूशन नहीं दिया है। P I I personal information जो डेटा को मास्क करना था वो वाला क्वेश्चन कोई अभी तक नहीं किया है। पता नहीं आप लोग सीरियस हो या नहीं हो, अगर नहीं हो तो तब तो कोई बात नहीं, लेकिन हो तो थोड़ा क्वेश्चन ये लगा लेना, ठीक है। तो चलिए अब वापस आते हैं आज के टॉपिक पे। तो फंक्शन से पहले फंक्शनल प्रोग्रामिंग। तो देखिए पहले क्या होता था कि हमारे पास दो तरह, पहले मतलब बहुत पहले ये क्या था, फंक्शनल अप्रोच होता था, जहाँ पे कि आप अपना कोड को लिखे, ठीक है, सारा जो है ना वो फंक्शंस के अंदर लिखे, डेफ हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, सारा कोड जो है आप फंक्शंस के अंदर, एक फंक्शंस, दूसरा फंक्शंस, तीसरा फंक्शंस। लेकिन अभी क्या हो चुका है कि अब हम आ चुके हैं मॉड्यूलर अप्रोच में, जहाँ पे कि आपको उप के बारे में पता होगा, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। तो सबसे बेसिक हो गया हमारा कोड जो लाइन बाय लाइन लिखते हैं, उसके उसको रैप कर दिया फंक्शन में तो हो गया फंक्शनल प्रोग्रामिंग। और उसको अगर रैप कर दिया, पूरे चार पाँच पाँच छः फंक्शंस को एक साथ रैप कर दिया तो वो हो गया ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, जहाँ पे कि हम उप कॉन्सेप्ट का यूज करते हैं। तो अभी तक हम लाइन बाय लाइन लिखते थे, अब हम फंक्शंस में आ गए हैं, फिर धीरे धीरे मूव कर जाएंगे मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग की ओर। और मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग ही है जो रियल टाइम में जब हम डेवलपमेंट करते हैं तो यूज करते हैं। उसको यूज करने के लिए भी बहुत सारी लॉजिक्स होती है कि ऐसे लिखेंगे ऐसे लिखेंगे, मतलब बहुत सारे रेगुलेशंस होते हैं कि ऐसे लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर हमारा कोड जो है वो ऑप्टिमाइज होगा, लिखा ऑप्टिमाइज मतलब रीडेबिलिटी बढ़ जाएगा, रीयूजेबिलिटी बढ़ जाएगा, इस टाइप की चीज़ें, ठीक है। वैसे प्रोग्राम तो फंक्शंस में भी रन करते हैं, फंक्शनल प्रोग्रामिंग में भी रन करेंगे, नॉर्मल में भी रन करेंगे और मॉड्यूलर में भी रन करेंगे। प्रोग्राम में कोई दिक्कत नहीं आएगा, लेकिन उसको मेंटेन करने में दिक्कत आएगी अगर आप सही एक सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग प्रैक्टिस नहीं यूज करते हो, ठीक है। तो चलिए अब आते हैं कि हम समझ गए कि फंक्शनल प्रोग्रामिंग क्या है, मॉड्यूलर प्रोग्रामिंग क्या है। अब फंक्शनल प्रोग्रामिंग मतलब फंक्शंस बनता कैसे है और ये फंक्शंस की ज़रूरत क्यों है। तो चलिए अब हम बात करेंगे कि हमें फंक्शंस की ज़रूरत क्यों है। तो देखिए हमारा क्या होता है कि हम कोड जो है वो लिखते हैं तो कई बार ऐसी चीज़ें होती है जो बार बार रिपीटेटिव आती है। जैसे मान लो कि अगर हमें सरकमफेरेंस कैलकुलेट करनी है, ठीक है, किसी एरिया के सरकमफेरेंस कैलकुलेट करनी है। अब ये हो सकता है कि दो तीन एरिया का कैलकुलेट करना पड़े, चार पाँच दस एरिया का कैलकुलेट करना पड़े, तो एरिया नहीं मतलब लेंथ ब्रेथ का कैलकुलेट करना पड़े। तो उस केस में क्या होगा, या तो हम कोड को बार बार लिखें, रिपीटेटिव लिखें, ठीक है, तो रिपीटेटिव, जो भी स्पेलिंग मिस्टेक हो सकता है, रिपीटेटिव कोड लिखें, या फिर दूसरा जो है हम फंक्शंस का यूज करें। तो वहाँ पे हम यूज कर फंक्शंस वहाँ पे हम लिखते हैं जहाँ पे कि हमें पता है कि ये फंक्शन जो है रिपीटेटिवली यूज होने वाला है, ये लाइन पीस ऑफ कोड जो है वो रिपीटेटिवली यूज होने वाला है, तो इस जगह पे हम फंक्शंस का यूज करते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, मैंने एक कोड लिखा है आ, आपका समय बचाने के लिए और हमारा भी, ठीक है। उससे पहले चलते हैं कि हम आ, जो ये लिए थे ना स्टार्टिंग में ही, वीडियो के स्टार्टिंग में ही बिल्कुल हमने बताया था कि इस पर हम काम करने वाले एक घर बनाने वाला क्वेश्चंस पे, ठीक है, बिल्डिंग our home. अब यहाँ पे बनाने के लिए देखिए लेंथ ऑफ डिमेंशन हमने बताया था, गार्डन का डिमेंशन बताया था और होम का एरिया बताया था, ठीक है, मतलब डिमेंशन बताया था बेसिकली। तो ये सारे डिमेंशन अपने पास हैं पहले से कि लेंथ इतना है, ब्रेथ इतना है, लैंड का, गार्डन का, होम का। अब इसी का क्या करना है कि इसी में हमें फेंस कॉस्ट निकालना है कि फेंसिंग करेंगे, अगर चारों तरफ तार बिछाते हैं या कुछ लगाते हैं तो उसका कितना कॉस्ट आएगा उसको कैलकुलेट करना है। तो उसको कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले सरकमफेरेंस कैलकुलेट करना पड़ेगा और फिर उसके बाद हम इसका कॉस्ट निकाल पाएंगे। तो यही जो है, यही वाला जो क्वेश्चन है बिल्डिंग और होम, इसी में बहुत सारे फंक्शंस बनेंगे और उसी फंक्शंस को जब हम रैप करेंगे क्लास के अंदर तो उप कॉन्सेप्ट का यूज होगा। तो इसीलिए ये एग्जाम्पल लिया गया था कि आपको फंक्शंस वगैरह आसानी से बताया जा सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने सारे वेरिएबल ले लिए, लेंथ, लैंड का, गार्डन का और होम का। ये तो वेरिएबल है तो ये तो आपको पता है कि पहले से है वेरिएबल। इसके बाद देखिए अब हमें क्या कैलकुलेट करना था, ये क्वेश्चन हमारा, find out the cost to fence each area if cost to fence is per feet, per feet is seventeen rupees. अगर सत्रह रुपया पर फीट को फेंस करने का, फेंस मतलब कि किनारे किनारे हम तार बिछाना चाहते हैं, जैसे मेरा मान लो मेरा घर का पूरा एक डिमेंशन हो गया और उसके चारों तरफ जो है हम तार बिछाना चाह रहे हैं, तो उसका कॉस्ट कितना आएगा। तो जब हम तार बिछाएंगे तो पूरा सरकमफेरेंस के उस पर होगा चारों तरफ, राइट। तो सरकमफेरेंस पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा और फिर सरकमफेरेंस कैलकुलेट करने के बाद उसका कॉस्ट निकालना होगा। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया हमारा कैलकुलेट किए तो किसका हो गया, ये हो गया लैंड का। इसी तरीके से गार्डन का। तो आप देख रहे होगे कि हम बार बार जो है ना ये सेम फॉर्मूला जो है वो बार बार यूज कर रहे हैं। और ये तो एक लाइन है, मान लो ऐसे दस लाइन करने पड़ते हैं, एक्चुअली एक नहीं दो लाइन है। सरकमफेरेंस कैलकुलेट करो और सरकमफेरेंस के बाद कॉस्ट कैलकुलेट करो, तो ये टोटल दो लाइन है, ये बार बार हमें हर बार लिखना पड़ रहा है, राइट, इसके लिए भी और इसके लिए भी। तो यही हो गया कि हम रिपीटेटिव काम कर रहे हैं। ये देखिए कोड कितना ज़्यादा हमें जो है एक ही लाइन को रिपीटेटिव मोड में लिखना पड़ रहा है। वहीं पे अगर फंक्शंस का यूज करें तो ये देखिए एक छोटा सा फंक्शंस बना है और बस इतना ही रहेगा। इसके बाद आपको जिसका भी निकालना है, जहाँ पे भी निकालना है, वो आप आराम से कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये बस चार लाइन का कोड है और कितना क्लीन हो जाएगा। अगर मान लीजिए कि इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है, थोड़ी देर के लिए इसको हम हटा देते हैं। अब देखिए हमारा कोड कितना क्लीन लग रहा है, राइट। यूजेबिलिटी बढ़ जाएगा, रीडेबिलिटी बढ़ जाएगा, हर तरीके से ये कोड जो है बहुत ज़्यादा हमारा अच्छा हो जाएगा। तो इसी के लिए हम यूज करते हैं फंक्शंस का। अभी फंक्शंस कैसे काम करता है उसके बारे में देखेंगे, लेकिन आपको पहले समझना है कि फंक्शंस यूज ही क्यों हो रहा है, राइट। तो एक ही कोड हम कितनी बार लिख रहे थे, लेकिन अब जो है एक कोड एक बार लिखा और उसको बस हम क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं बार बार, उसमें कॉल कर रहे हैं और वो हमें फाइनल आउटपुट ये दे दे रहा है, यहाँ पे रिटर्न कर दे रहा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें सीखेंगे अभी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि फंक्शंस क्यों कर क्यों यूज करते हैं। अभी इसको रन करते हैं, रन करने के बाद आउटपुट देखिए, सरकमफेरेंस फोर ये वाला लाइन से आया है, लाइन नंबर सेवनटीन से आया है। इसीलिए मैंने बोला था कि लॉगर डॉट इन्फो का आपको यूज करना है, ठीक है। तो यहाँ से आया, फिर ये सारे कॉस्ट आए। देखिए कॉस्ट फॉर फेंसिंग लैंड, यहाँ पे देखिए fencing cost is sixty eight hundred. किसके लिए? ये ये वाला जो लाइन नंबर फोर्टी है ना, वो फंक्शंस का कैलकुलेशन कर रहा है। फंक्शंस भी वही आउटपुट दे रहा है जो हमें यहाँ पे लाइन नंबर नाइनटीन पे मिल रहा था, ठीक है। बस यहाँ पे क्योंकि हमें नहीं पता, ये लैंड हमने नहीं लिखा इसलिए लैंड का नहीं बता रहा है, तो हमने लैंड का लिखा है तो लैंड का आएगा, किसी और का लिखा है किसी और का आएगा। तो यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं कि fencing cost for land is cost for fencing land, आराम से अब आ जाएगा आउटपुट, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो है हमारा फंक्शंस भी सही से काम कर रहा है। अब चलिए फंक्शंस समझते हैं कि फंक्शंस काम कैसे करता है। अब फंक्शंस अगर हमें एज ए डेवलपर लिखना है फंक्शंस को तो हम कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो इस तो अब देखिए कि हम लिखने वाले हैं फंक्शंस कि फंक्शंस काम कैसे करता है। तो फंक्शंस पहले लिखने के लिए यहाँ पे तो कोड लिखा हुआ है, मैं एक्सप्लेन करता हूँ यहाँ पे, या फिर मैं लिखते जाता हूँ साथ में। पहले आपको लिखना है डेफ कीवर्ड, ठीक है। ये डेफ जो है वो हमारा कीवर्ड है, प्री डिफाइंड कीवर्ड है। फंक्शंस आपको बनाना है तो डेफ लिखना पड़ेगा, डेफ मतलब डेफिनेशन। और यहाँ पे उस फंक्शंस का नाम देना होगा, जो फंक्शन आप बनाने वाले हो उसका नाम देना होगा। तो यहाँ पे जैसे हमारा ये है ना कैलकुलेट फेंसिंग कॉस्ट, तो यही लिख देते हैं कैलकुलेट फेंसिंग कॉस्ट। तो ये जो कैलकुलेट फेंसिंग कॉस्ट हो गया, ये हो गया हमारा फंक्शन नेम। इसी नेम से हमारा जो फंक्शन है वो जाना जाएगा। इसके बाद क्या करते हैं, ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट देते हैं। इसके अंदर जो है हम आर्गुमेंट पास करते हैं, इसको क्या बोलते हैं, आर्गुमेंट।
तो अगर जो मैं टर्म बोलता हूँ कि आर्गुमेंट पास करो, तो आर्गुमेंट मतलब यहाँ पे ये पास करना हुआ। अब आर्गुमेंट में क्या क्या लिए थे, कितने आर्गुमेंट थे, तीन आर्गुमेंट थे, तो इसको बोलते हैं पोजिशनल आर्गुमेंट, ठीक है, पोजिशनल आर्गुमेंट। अब जिस लाइन पे लिखे, मतलब जिस नंबर पे लिखे हो, ये जीरोथ नंबर पे लिखे हो, ये वन नंबर पे लिखे हो और ये टू नंबर पे लिखे हो, तो इसका पोजीशन मैटर करता है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ पे लिखा length, breadth and cost per feet, इस तरीके से। अब क्या है, ठीक है, इसके बाद अब आपका जो फंक्शन है उसमें तीन वेरिएबल है आपके पास, ठीक है। कितने वेरिएबल है, तीन वेरिएबल है। कौन कौन वो वेरिएबल है, ये जो पोजिशनल आर्गुमेंट में आया है ना, ये तीनों वेरिएबल हो गया। ये जो है वेरिएबल नेम से अब जाना जाएगा, ठीक है, वेरिएबल अंडरस्कोर नेम, ऐसे मतलब मैं लिख दिया हूँ, वेरिएबल नेम है, ये तीनों जो है वो वेरिएबल नेम है। तो इसका वैल्यू कहाँ से आएगा, ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ नेम है, इसका वैल्यू नहीं है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद आपको जो भी कैलकुलेट करना, जैसे ये फॉर्मूला हो गया, ये फॉर्मूला हो गया, और इसके बाद जो है लास्ट में हमने क्या लिखा है, रिटर्न लिखा है, ठीक है। तो आपने कुछ पीस ऑफ कोड लिखा है इसके बाद, ठीक है, आपका ऐसे कोड रन हो रहा था, और फिर लास्ट में आपने लिखा return and then cost for fencing. तो अब क्या है कि ये जो फंक्शन है, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ये जो फंक्शन है लास्ट में अगर आप इसको कॉल करते हो, ठीक है, यहाँ पे आप ध्यान से सुनिएगा, हर एक टर्म जो है ना वो इंपॉर्टेंट है, फंक्शन कॉल। तो जब आप फंक्शन को कॉल करते हो तो फाइनल आउटपुट जो है आपको बस इतना मिलेगा, कॉस्ट फॉर फेंसिंग, क्योंकि ये रिटर्न कर रहा है। मतलब कि बेसिकली अब इसको हम थोड़ा सा कॉल करके बताते हैं पहले कि कॉल करेंगे तो क्या होगा। तो हमें कॉल करने के लिए सबसे पहले उस फंक्शन का नाम देना होगा जो हमने बनाया था। तो फंक्शन नेम क्या बनाया था, कैलकुलेट फेंसिंग कॉस्ट, ठीक है, कैलकुलेट फेंसिंग कॉस्ट, ये हो गया हमारा फंक्शन का नाम, ये हमने कॉल करा। इसके अंदर अब हमने बोला था कि देखिए वेरिएबल नेम तो लेंथ ब्रेड्थ एंड कॉस्ट हो गया, लेकिन इसका वैल्यू कहाँ से आएगा, तो वैल्यू आएगा जहाँ से फंक्शन कॉल हो रहा है। मतलब कि लेंथ यहाँ पे हमें पास करना पड़ेगा कि हंड्रेड, ब्रेड्थ हमें पास करना पड़ेगा हंड्रेड एंड कॉस्ट पास करना पड़ेगा सेवनटीन। तो इस तरीके से ये वैल्यू हमें यहाँ पे पास करनी पड़ेगी। अब ये जो है पूरा इसी को बोलते हैं फंक्शन कॉल, ठीक है। हर एक चीज़ को ध्यान से समझिएगा, ये जो है वो फंक्शन कॉल हो रहा है। तो आपको कोई पूछेगा कि फंक्शन कॉल किधर किए हो, तो इसका मतलब यही कि फंक्शन कहाँ पे यूज हो रहा है, ठीक है। अब फंक्शन कॉल हुआ तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ आपको ध्यान देना है, ये जो फंक्शन है वो क्या करता है, रिटर्न करता है, कुछ फाइनल आउटपुट रिटर्न करता है। तो ये जब कॉल होगा ना तो इसके पास कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी, तो वैल्यू को रखने के लिए कुछ क्या लगता है, वेरिएबल लगता है। तो यहाँ पे हमें एक वेरिएबल नेम देना पड़ेगा, ठीक है। तो हम ऐसे लिखेंगे variable name equal to this, मतलब कि ये फंक्शन का जो रिटर्न वैल्यू है वो इसके अंदर असाइन हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, ये फंक्शन में इतना ही है कि फंक्शन कॉल कैसे जा रहा है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पोजिशनल आर्गुमेंट कैसे देना है, मतलब सारी चीज़ें जो है छोटी छोटी जो चीज़ें हैं ना वही यहाँ पे काम करती है। तो देखिए फंक्शन कॉल के लिए हमने फंक्शन को कॉल किया है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, हम थोड़ा सा इसको हटा देते हैं। अब ऐसे अगर मान लो पूरा कोड ऐसे लिखा हुआ है तो क्या होगा, फ्लो देखिए, फ्लो समझिए, ठीक है। पूरा इतना लाइन का कोड लिखा हुआ है यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। अब फ्लो समझिए, कोड का प्रोग्राम आया, यहाँ पे देखा फंक्शन है, ठीक है, इसने देखा फंक्शन है, इसको कुछ नहीं करेगा, बस इसको रजिस्टर करके रख लेगा, ठीक है, अपने मेमोरी में रजिस्टर करके रख लेगा कि हाँ हमारे पास एक फंक्शन आ गया है। इसमें कुछ कैलकुलेशन अभी परफॉर्म नहीं हुई होगी। फिर आपका कोड आएगा फंक्शन कॉल पे, यहाँ पे आया तो ये देखा कैलकुलेट फेंसिंग कॉस्ट। अब इसको पता है कि इसके पास कितने फंक्शंस है, तो ये चेक करेगा कि कैलकुलेट फेंसिंग कॉस्ट के नाम से कौन सी फंक्शन है, तो ये देखेगा कि अच्छा ये वाली फंक्शन है, तो उसमें क्या देखेगा कि उस अच्छा इसको कितने आर्गुमेंट लगते हैं, तो आर्गुमेंट में देखेगा, फिर ये जाएगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ जाएगा। जैसे ही आपने कॉल किया उसमें देखेगा कि तीन आर्गुमेंट लगते हैं, अगर आप एक भी कम आर्गुमेंट दोगे तो वो एरर थ्रो करेगा। फिर वहाँ पे डिफ़ॉल्ट वाली केस आ जाती है, वो आगे सीखेंगे हम जब फंक्शंस और भी डिटेल में बनाना सीखेंगे। अभी तो बेसिक समझ रहे हैं ना कि कैसे बनता है और कैसे काम करता है। तो ये जैसे ही यहाँ पे गया तो इसको पता चला कि अरे हमें तो तीन आर्गुमेंट चाहिए होंगे, पोजिशनल आर्गुमेंट। तो इससे अब तीन वैल्यू देखेगा कि तीन वैल्यू आप दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, तो आपने दिया है वैल्यू, ये दिया है और ये दिया है। तो अब क्या होगा कि जैसे ही आपने हंड्रेड लिखा ना, हंड्रेड जो है वो लेंथ में जाके असाइन हो जाएगा। जैसे ही आपने ये वाली हंड्रेड हंड्रेड के जगह सेवेंटी कर देता हूँ, ठीक है, ये सेवेंटी जैसे लिखा ना वो ब्रेड्थ में ही जाके असाइन होगा। ये जीरोथ लोकेशन पे असाइन होगा, ये वन लोकेशन पे असाइन होगा, और ये सेवेंटी जो है वो टू लोकेशन पे असाइन होगा। मतलब कि जैसे ही ये फंक्शन कॉल हुआ था यहाँ पे चला गया था लेंथ, और यहाँ पे हो चुका था length equal to hundred, breadth equal to seventy, cost equal cost of cost per feet equal to seventeen, ठीक है, सेवेंटी और सेवनटीन थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा। हाँ, तो ये हो गया हमारा वैल्यू। तो अब यहाँ पे हमारा आ चुका है वैल्यू। जैसे ही फंक्शन कॉल हुआ था लेंथ इक्वल टू हंड्रेड बन चुका था, ब्रेड्थ इक्वल टू सेवेंटी और कॉस्ट पर फीट जो है वो बन चुका था सेवनटीन। अब देखिए एक और चीज़ आपको ध्यान से सुननी है यहाँ पे। अब ऐसा ज़रूरी नहीं है ना कि आप हंड्रेड ही लिखोगे, ये तो हो सकता है कोई वेरिएबल हो आपका, राइट। जैसे आपने ऊपर वाले कोड में देखा होगा तो हमने क्या लिखा था, हमने लेंथ ऑफ लैंड लिखा था, राइट, ठीक है, हमने लेंथ ऑफ लैंड लिखा था, हमने हंड्रेड या कोई वैल्यू नहीं लिखी थी। तो लेंथ ऑफ लैंड एक वेरिएबल है और वेरिएबल की वैल्यू क्या है, तो वो वैल्यू यहाँ पे पास होगी। अब कई लोग क्या कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, कई लोग क्या कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये लेंथ ऑफ लैंड था तो यहाँ जाके इसका वेरिएबल नेम लेंथ कैसे हो गया। तो देखो आप यहाँ पे कुछ भी लिख लो, A B C X Y Z कुछ भी लिख लो, यहाँ पे जो लिखा होगा उसी से ये अंदर वाली वेरिएबल जो है यूज की जाएगी। जैसे देखिए यहाँ पे जितनी भी चीज़ें यूज की जा रही है वो इस फंक्शन का वैल्यू यूज किया जा रहा है, ना कि आपने यहाँ पे क्या नाम से पास किया है।
तो ये वाला नाम जो है डिस्कार्ड हो जाएगा और जो इसका फंक्शन का खुद का नाम होगा वो वाला नाम यूज होगा फंक्शंस के अंदर। ऐसा नहीं कि आप लेंथ ऑफ लैंड लिख सकते हो, लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे भी लेंथ ऑफ लैंड लिख दिया, यहाँ पे भी लेंथ ऑफ लैंड लिख दिया तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्योंकि ये फंक्शन जो होता है ना वो जेनरिक होता है, राइट, ये तो जेनरिक होता है, तो अब लेंथ ऑफ लैंड लिख दे और कल को हम लेंथ ऑफ होम पास करें तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग नाम हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे हमेशा लेंथ लिख दिया। अब लेंथ में length of land, home, garden कुछ भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें जो है छोटी छोटी चीज़ें हैं, आपको ध्यान रखनी चाहिए। ये वाली जो वैल्यू है वो यहाँ पास होती है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि इसका नाम और इसका नाम सेम हो, क्योंकि यहाँ से तो सिर्फ वैल्यू जा रही है। अभी हमने आपको वैल्यू पास करके दिखाया था। अब यहाँ पे मैं अगर लिख दूँ कि लेंथ ऑफ लैंड और उसका वैल्यू कहीं पे असाइन किया हुआ वेरिएबल नेम, क्योंकि हमने फर्स्ट क्लास में ही वेरिएबल नेम बहुत डिटेल में समझाया था कि वेरिएबल नेम कैसे काम करता है। तो ये चल गया, फिर ये सारी चीज़ें कैलकुलेशन हुई, अब रिटर्न आया, ठीक है, लाइन अपना फ्लो चल रहा था, अब रिटर्न आया तो रिटर्न वाला जो वैल्यू है ना वो यहाँ पे भेज दिया जाएगा, कहा जाएगा कि ये है तुम्हारा वैल्यू टोटल। तो अब जब कुछ भी वैल्यू रिटर्न आता तो उसको स्टोर करने के लिए कोई वेरिएबल नेम लगेगा, तो इसके लिए हमने फिर एक और वेरिएबल नेम बना दिया और हम ऐसे लिख सकते हैं कि फाइनल कॉस्ट फॉर फेंसिंग, ठीक है, ऐसे variable name equal to calculate. अब हमें तो फंक्शन कॉल करना पड़ेगा, right, funcs sorry fencing cost, spelling mistake पे ध्यान नहीं दीजिएगा, हंड्रेड सेवेंटी एंड सेवनटीन। इस तरीके से आपका जो है फाइनल कॉस्ट जो है इसके अंदर असाइन हो जाएगा। अब हमारा कॉस्ट कितना असाइन हो जाएगा, कैलकुलेशन हमने जो परफॉर्म करी थी, अगर यहाँ पे हम अब देखते हैं कैलकुलेशन परफॉर्म करके ये सब हटाते हैं, ठीक है। अब देखिएगा कैलकुलेशन हम खुद से करेंगे, तो यहाँ पे वैल्यू आया हंड्रेड, यहाँ पे सेवेंटी और यहाँ पे सेवनटीन। तो यहाँ पे पहले क्या हुआ होगा, सरकमफेरेंस वेरिएबल का वैल्यू क्या हुआ होगा, two into hundred plus seventy one seventy, तो ये हो जाएगा सत्रह दूनी चौंतीस, तीन सौ चालीस, ठीक है, ये हो गया थ्री फोर्टी। अब इसके बाद क्या होगा, ये वाला वैल्यू यहाँ पे आया होगा, राइट, तो ये हो गया होगा three forty into cost per feet कहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है ऊपर से, तो ये हो गया। तो I don't know <laughs> मतलब थोड़ा टेढ़ा हो गया कैलकुलेशन। तो थर्टी फोर इंटू सेवनटीन करेंगे तो चार सत्ते अट्ठाईस, दो इक्कीस, चार पच्चीस, दो सत्ताईस, दो पाँच, फाइव सेवेंटी एट, मतलब कि five thousand seven hundred eighty rupees जो है ये यहाँ पे वैल्यू आएगा, ठीक है। ये वैल्यू जो है अब कहाँ चला जाएगा, ये वैल्यू को भेज दिया जाएगा आपने जहाँ पे भी फंक्शन कॉल करी होगी। तो फाइव सेवन एट जीरो जो है यहाँ पे इसका वैल्यू हो जाएगा equal to five seven eight zero. तो इसको हमने किस में असाइन कर लिया है, इसमें असाइन कर लिया। तो final cost for fencing equal to five seven eight zero. इस तरीके से पूरा फंक्शन कॉल चलता है। I hope कि मैंने ट्राई किया है कि फंक्शन कैसे काम करता है, आपको समझ में आ जाए अच्छे से। लेकिन हो सकता है कि पहली बार वीडियो देख रहे हो, मैंने भी जब पहली बार देखी थी तो मेरे लिए भी कंफ्यूजिंग लगा था। ये argument, positional argument, function call, return, बहुत सारी चीज़ें होती है, तो ये सारी चीज़ें जो है थोड़ी सी कंफ्यूजिंग लग सकती है। तो आप वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, शायद आपका क्लियर हो जाएगा। अब देखिए एक जो फंक्शन होता है ना, वो फंक्शन के कुछ और भी कंडीशंस होते हैं। जैसे फंक्शन जो है वो रिटर्न कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है। तो जैसे अभी तो हमने किया था कि रिटर्न किया था तो रिटर्न का वेरिएबल वैल्यू आया था, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हम हर फंक्शन में वैल्यू रिटर्न करें, बस कुछ कैलकुलेट करके छोड़ देंगे, ऐसा भी होता है। उसके बाद फंक्शन जब आप बना रहे हो तो फंक्शन ऐसा बनाओ कि जो रिपीटेटिव काम को यूज कर रहा हो, मतलब रिपीटेटिव काम को हमारा कम कर रहा हो, ठीक है। इसके अलावा फंक्शन के अंदर आप अगर फंक्शन कॉल करते हो, ठीक है, अभी तो हमने फंक्शन के अंदर फंक्शन कॉल नहीं किया है, लेकिन फंक्शन के अंदर फंक्शन कॉल करते हो तो आप कितने लेयर तक यूज कर सकते हो। जैसे हमने मान लीजिए कि एक फंक्शन बनाया यहाँ पे और इसके अंदर जो है एक और फंक्शन कॉल जा रहा है, ठीक है, फंक्शन वन। उसके बाद फंक्शन वन जब बना था तो फंक्शन वन के अंदर भी कुछ कॉल जा रहा था। अब ऐसा जो है ना वो लूपिंग में चला जाता है। कई बार हमने भी एक दो प्रोग्राम लिखे हैं जहाँ पे मेरे तीन या चार लेयर पे चले गए थे। तो एक थोड़ा सा ये भी इंडस्ट्री प्रैक्टिस है कि आप एक फंक्शन के को कॉल करो तो उसके अंदर तीन या चार से ज़्यादा फंक्शन कॉल ना हो रहा हो लेयर बाय लेयर की। जैसे फंक्शन वन को फंक्शन को कॉल किया तो ये सबसे पहले फ्लो तो गया होगा फंक्शन वन के पास, लेकिन फंक्शन वन के पास जैसे ही पहुंचा होगा ना वो फ्लो तो वहाँ से वापस यहाँ आ गया होगा, और फिर यहाँ से फ्लो जब गया तो फिर फंक्शन टू में चला गया। अब वो फंक्शन टू जो है यहाँ पे ऐसे फंक्शन टू होगा और इसमें कुछ रिटर्न होगा, ठीक है। तो ये वाला फंक्शन टू यहाँ पे कॉल आएगा, फिर इसका वैल्यू जो है वो रिटर्न यहाँ पे आएगा, ये रिटर्न यहाँ पे आएगा, फिर इसका रिटर्न जो है आ, फिर इसका जो ये रिटर्न देगा definition one based on function one, मतलब ये जो है ना लूपिन हो जाता है बेसिकली। यही समझो कि ये यहाँ से आया यहाँ, यहाँ से यहाँ, और फिर यहाँ से आपको फाइनल आउटपुट। तो ये ज़्यादा लूपिन आप ना करें। तो ये भी एक फंक्शन का चीज़ है जो कि अभी I think कि आपके लिए थोड़ा सा एडवांस हो सकता है, आपने पहली बार सीखी है तो बस ये याद रखना कि तीन से चार लेयर से ज़्यादा हम फंक्शन के अंदर फंक्शन के अंदर फंक्शन कॉल ना करें। तो वो एक इंडस्ट्री प्रैक्टिस है, आपका कोड जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा रिव्यू में कि आपने इतने सारे फंक्शन के अंदर फंक्शन कॉल कर रखे हैं, क्योंकि उससे भी तो प्रोग्रामिंग इंपैक्ट होगी ना हमारी। अब लास्ट जो है एक प्रोग्रामिंग क्वेश्चन आपको करना है। प्रोग्रामिंग क्वेश्चन ये है जो अभी हमने कैलकुलेट किया था ना, यहाँ पे फेंसिंग का कॉस्ट कैलकुलेट किया था। अब आपको क्या करना है कि आपको जो है एरिया का कॉस्ट कैलकुलेट करना है। अब मैं बता देता हूँ कैसे। जैसे हमें ग्रास लगाने हैं, ठीक है, तो हमें जब ग्रास लगाने हैं अपने सिर्फ यहाँ पे, कहाँ गया हमारा, एक मिनट, हमारा ये जो गार्डन का एरिया है ना, ये वाला गार्डन का एरिया, इसमें हमें गार्डन का एरिया छोड़ो, हमें इसमें ग्रास लगाने हैं, ठीक है। ये वाले एरिया में जो बाहर बाहर है हमारे घर के और गार्डन के बीच में जो ये वाला एरिया है ना, इतना बचा हुआ, ये वाले एरिया में हमें लगाने हैं ग्रास। अब ग्रास लगाने का कॉस्ट मैं बता देता हूँ। ग्रास लगाने का कॉस्ट जो है हमारा है ten rupees per square foot, ठीक है, क्योंकि वो तो स्क्वायर फुट में निकलेगा ना, तो ये हमें निकालना है आपको कॉस्ट। तो ये वाला जो है कैलकुलेशन आपको एक फंक्शन लिखना है, वो फंक्शन जो है वैल्यू लेगा और वैल्यू से वो रिटर्न करेगा कि आपका जो कॉस्ट है, अगर आप यहाँ पे ग्रास लगाना चाहते हो पूरा चारों तरफ घर के, तो आपका कॉस्ट कितना आएगा। स्टार्टिंग का गार्डन वाला पार्ट छोड़ देना है, गार्डन के अलावा जो हमारा एक्स्ट्रा एरिया जो हमने साइड साइड में छोड़ रखा था वहाँ पे हम घास लगवाना चाहते हैं। घास लगवाने का कॉस्ट है ten rupees per square foot. यहाँ पे सारी डिमेंशन दी हुई है, इस डिमेंशन का यूज करके थोड़ा सा मैथ लगा के और थोड़ा सा प्रोग्रामिंग लगा के इसको कैलकुलेट करना है आपको। तो यही है आज का हमारा प्रोग्रामिंग क्वेश्चन। आशा करते हैं कि इस बार आप लोग क्वेश्चन करोगे, क्योंकि पिछले वाले पी आई आई वाला डेटा का किसी ने भी सॉल्यूशन नहीं दिया है, तो उस वाले क्वेश्चन को भी सोल्व करना है और ये वाले क्वेश्चन को भी सोल्व करना है। और फंक्शन अभी पूरा ख़त्म नहीं हुआ है, फंक्शन जस्ट स्टार्ट हुआ है, अभी और फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे, थोड़े और क्वेश्चंस लगाएंगे, तब जाके जब फंक्शन क्लियर हो जाएगा तो फिर हम आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।